Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस सेट का तैंतीसवां वीडियो है। जैसा कि मैं M P work two three, U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and अन्य सारे Physical Education competitive exams के लिए मेरे चैनल पे फ्री में डेली बेसिस पे वीडियो अवेलेबल होते हैं, अपलोड किए जाते हैं। और दोस्तों, जैसा कि आपका 2022 में जो UPTGT का फॉर्म अप्लाई किया गया था उसका एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ है। जैसे कि सुनने में आ रहा है कि दिसंबर तक इसका एग्ज़ाम कराने के प्रक्रिया चल रही है, बट देखिए कब तक होता है, बट होगा ज़रूर। और दो जो UPLTGREAD है 2018 के बाद अभी तक नहीं आया है, तो वो आएगा ही। और BPSC tre4 भी होगा। तो एमपी का वर्क 2 3 कब होगा दोस्तों, इसके बारे में क्लियर नहीं बता सकती। तो डेली बेसिस पर आप क्लासेस करते रहिए कि जो जैसे कि वर्तमान परिस्थिति में जो आप सब तैयारी कर रहे हैं तो सभी कुछ न कुछ कार्य में जुड़े हुए हैं, तो टाइम कम ही मिल पाता है। तो कार्य करते हुए इसके लिए भी कुछ न कुछ 2-3 घंटा जरूर निकालिए और डेली बेसिस पे करते रहिए, और जिससे कि जो भी वैकेंसी आए उसमें आपका स्थान रहे। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 है दोस्तों कि मानव शरीर में सर्वाधिक शक्तिशाली मांसपेशियां कहाँ होती हैं? Where are the most powerful muscles in the human body? तो दोस्तों, हमारे शरीर की सबसे मजबूत पावरफुल मसल्स होती है हमारे निचले जबड़े की, जिसे हम मसेटर मसल्स बोलते हैं, जो मैंडिबल हड्डी के ऊपर चढ़ा होता है। हमारे शरीर की सबसे मजबूत हड्डी निचले जबड़े की मैंडिबल हड्डी होती है, और हमारे शरीर की सबसे मजबूत मसल्स भी होती है आपके मैंडिबल हड्डी पर चढ़ा हुआ निचले जबड़े की muscles, masseter muscles. Question number 2 है, वह कारक जो व्यक्ति में कार्य करने के लिए उत्साह बढ़ाता है या घटाता है उसे हम क्या कहते हैं? The factor that increase and decrease the motivation of a person to be is called, work is called. तो दोस्तों, ये क्या करता है, हमारे कार्य करने की जो उत्साह को बढ़ाता घटाता है वो होता है प्रेरणा। क्या होता है? प्रेरणा यानी कि मोटिवेशन। ठीक है, प्रेरणा जो होता है हमारे कार्य करने की जो उत्साह होता है उसको बढ़ाता घटाता दोनों होता है। दो प्रकार की प्रेरणा होते हैं, आंतरिक और बाह्य। क्वेश्चन नंबर 3 है, प्लेग नामक बीमारी होती है। तो दोस्तों, प्लेग डिजीज जो होती है ये छुआछूत यानी संक्रामक रोग की बीमारी है। ठीक है, यह चूहे से फैलता है। ठीक है, ये बैक्टीरिया से फैलने वाला है। इसका संक्रमण चूहों पर पाए जाने वाले पिस्सुओं से होता है, क्योंकि पिस्सुओं के शरीर में प्लेग का बैक्टीरिया रहता है जिसे जेनोफिला केओपिस बैक्टीरिया कहते हैं। प्लेग का सबसे भयानक पिस्सू है क्योंकि यह आसानी से चूहे से मानव तक पहुंच जाता है।
क्वेश्चन नंबर फोर है, लोहे की कमी से शरीर में कौन सा रोग होता है? Which disease is caused by deficiency of iron in the body. तो दोस्तों आपको पता है कि एनीमिया हो जाता है, रक्त की कमी, रक्त अल्पता जिसे कहते हैं, एनीमिया रोग हो जाता है लोहे की कमी से। इस शरीर में लोहे की प्रतिदिन आवश्यकता लगभग आयरन की आवश्यकता आठ से पंद्रह मिलीग्राम प्रतिदिन होता है, किंतु जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उन लोगों को सत्ताईस मिलीग्राम प्रति दिन हो, लेना होता है। इस, इसका जो स्रोत है आयरन का जो है मांस, अंडे, फलियां, अनाज, हरी पत्तीदार सब्जियां आदि होती हैं। यह हीमोग्लोबिन तथा साइटोक्रोम एंजाइम का महत्वपूर्ण घटक होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, विटामिन किसके कारण रक्त का थक्का बनता है? तो दोस्तों कौन से विटामिन के कारण रक्त का थक्का बनता है? विटामिन के के कारण। कौन से विटामिन के कारण? विटामिन के के कारण। ठीक है, विटामिन के जो होता है उसके कारण रक्त का थक्का बनता है। अगर इसकी कमी हो जाती है तो रक्त का थक्का नहीं जमता। ठीक है, तो जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों, रक्त का थक्का बनने के लिए हमारे रुधिराणु में थ्रोम्बोसाइट यानी प्लेटलेट्स सहायक होता है। प्रोटीन में ब्लड प्रोटीन की बात करेगा तो फाइब्रोनोजन प्रोथ्रोम्बिन होता है, जिसका निर्माण जो है फाइब्रोनोजन प्रोथ्रोम्बिन दोनों का निर्माण यकृत यानी लीवर में होता है। अगर खनिज तत्वों की बात करें तो कैल्शियम जो है रक्त को थक्का जमाने में मदद करता है। विटामिन में आपका विटामिन के। अगर विटामिन के की कमी हो जाती है तो हेमरेज नामक बीमारी हो जाती है। यदि रक्त शरीर के अंदर ही जम जाता है, अर्थात शरीर के नस में ही जम जाता है, तो नस जो है फटने लगता है, अर्थात पीछे से प्रेशर मारेगा। ठीक है, जब रक्त रक्तवाहिनियों में जम जाता है तो क्या होता है, अब रक्त जो है पीछे से प्रेशर मारेगा, ब्लड उसको और मार मार कर जो है फाड़ देता है। इसका प्रेशर वह है, जैसे कि आपको जानते हैं ब्लड प्रेशर जो होता है एक सौ अस्सी बीस, एक सौ अस्सी जाने का, एक सौ बीस जाने का और अस्सी आने का होता है। लेकिन इस दौरान जो है प्रेशर बढ़ जाता है, जिसके कारण जो रक्त नलिकाएं होती है उसको सहन नहीं कर पाती है और फाड़ देता है। इसी नस को फट जाने को हेमरेज कहते हैं। हेमरेज के लिए विटामिन के जिम्मेदार होता है। ये अक्सर ब्रेन में ही होता है, क्योंकि ब्रेन की नसें बहुत पतली होती है और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत में किन खेलों का उद्भव हुआ? तो दोस्तों भारत में यहाँ पे देख सकते हैं वॉलीबॉल का अमेरिका में हुआ, विलियम जी मॉर्गन ने अठारह सौ पंचानवे में इसको खोजा था। एंड जूडो जो है जापान में, इसमें भी जूडो जापान में नहीं है। तो स्कूनर एंड बैडमिंटन ये दोनों जो है आपका भारत में इसका जन्म हुआ है।
एंड क्वेश्चन नंबर सेवन है कि ऑफर्ड परीक्षण युवा में क्या माप करने से संबंधित है? तो ऑफर्ड का पूरा नाम है American Alliance for Health Physical Education Recreation and Dance. इसको परीक्षण युवाओं में मोटर फिटनेस को जांचने के लिए, माप करने के लिए किया गया है। जैसे कि जो ऑफर्ड युवा फिटनेस टेस्ट है, इसको उन्नीस सौ अंठावन में पोल हंसिंकर ने बनाया था युवाओं में मोटर फिटनेस ज्ञात करने के लिए, जिसमें सात आइटम्स थे। लेकिन फिर उन्नीस सौ छिहत्तर में इसमें चेंज किया गया, पोल हैंसिंकर और गाय जी रिफ ने मिलकर चेंज किया और उसमें से जो सात आइटम्स में जो soft ball throw for distance था उसको हटा करके हटा दिया गया और केवल छः आइटम रखा गया। ठीक है, तो अंठावन में सात आइटम, लेकिन वर्तमान में इसमें ऑफर्ड युवा फिटनेस टेस्ट में कितने आइटम्स हैं? छः आइटम्स हैं। जैसे pull ups for girls and flex arm hang for pull ups for boys and flex arm hang for girls. दूसरा स्ट्रेट नी सीटअप्स, ठीक है, स्ट्रेट नी सीटअप जो एब्डोमिनल मसल्स स्ट्रेंथ एंड्योरेंस को मेजर करता है। तीसरा शटल रन जो एजिलिटी मेजर करता है। चौथा स्टैंडिंग ब्रॉड जंप जो एक्सप्लोसिव पावर ऑफ लेग को मेजर करता है। पांचवा पचास यार्ड डैश जो आपका स्पीड को मेजर करता है, पचास यार्ड डैश स्पीड को। और छठा है छः मीटर रन वॉक या वन मील रन वॉक दस से बारह एज के लिए, और डेढ़ मील रन वॉक तेरह ईयर्स या इससे ऊपर के एज के लिए, और नौ मिनट रन वॉक दस से बारह एज के लिए, और बारह मिनट रन वॉक, ये सभी छठवां इवेंट में आते हैं जिसमें कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मेजर करता है। क्वेश्चन नंबर आठ है, किस विटामिन की कमी से याददाश्त खो जाने और पक्षाघात का खतरा रहता है? Deficiency of which vitamin can lead to loss of memory and paralysis. तो दोस्तों पक्षाघात, पैरालिसिस और याददाश्त खो जाता है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से। ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से। विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन भी कहा जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व को क्या कहा जाता है? साइनोकोबालामिन, जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व जो है रक्त के निर्माण में विशेष सहयोग देता है और यह मात्र विटामिन जिससे कोबाल्ट धातु सहयोगी तत्व के रूप में प्राप्त होता है, डीएनए के संश्लेषण में सहयोग करता है। इसकी कमी से pernicious anaemia and megaloblastic anaemia आदि रोग हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी मैसूर एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों मैसूर एक्सप्रेस के नाम से जो है जवागल श्रीनाथ को जाना जाता है। भारत के तेज गेंदबाज श्रीनाथ ने नवंबर 2003 को सभी तरह के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की और उन्नीस सौ बानवे से लेकर अब तक के सभी चार विश्व कप क्रिकेट आयोजनों में भाग लेने का श्रेय श्रीनाथ को प्राप्त है। श्रीनाथ भारतीय क्रिकेट के प्रमुख हस्ताक्षरों में एक है। क्वेश्चन नंबर दस है, पॉमेल हॉर्स किस खेल से संबंधित है? Pommel horse is related to which sports? तो दोस्तों यह जिम्नास्टिक से रिलेटेड है पॉमेल हॉर्स, पुरुष जिम्नास्टिक से। जैसे कि जिम्नास्टिक में महिला पुरुषों के लिए छः इवेंट, महिलाओं के लिए चार इवेंट्स। पुरुषों के लिए छः इवेंट में parallel ball, Roman ring, vaulting horse, floor, horizontal ball, pommel horse होता है। महिलाओं के लिए चार इवेंट होता है, floor, vaulting horse, balancing beam, symmetrical bar या अनइवन बार होता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, विश्व का सबसे पुराना खेल समाचार पत्र कौन सा है? Which of the oldest sports newspaper in the world? तो, तो विश्व का सबसे पुराना खेल समाचार पत्र है Gazzetta dello Sport. Gazzetta dello Sport यह ला रोसिया के नाम से भी जाना जाता है, जिसका अर्थ है गुलाबी वाला। यह समाचार पत्र गुलाबी कागज पर छपता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सीखी गई क्रिया का अन्य समान परिस्थितियों में उपयोग किया जाना क्या कहलाता है? तो दोस्तों यह ट्रांसफर ऑफ लर्निंग यानी कि अधिगम का स्थानांतरण कहा जाता है। अधिगम का स्थानांतरण जो है किसी विषय या कार्य अथवा परिस्थिति में सीखे गए कार्यों का ज्ञान दूसरे विषय को सीखने में सहायता करता है अथवा बाधा उत्पन्न करता है, तो उसे हम अधिगम का स्थानांतरण या सीखने का स्थानांतरण कहते हैं। Physical Education में स्थानांतरण कार्यात्मक व्यवहार अर्जन से आदतों, ज्ञान, कौशल का नए कार्य में प्रयोग से होता है। जैसे कि ये स्थानांतरण की प्रकृति के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है, सकारात्मक, ऋणात्मक एंड शून्यात्मक। धनात्मक या सकारात्मक जो ट्रांसफर होता है, जब पूर्व का ज्ञान नवीन ज्ञान के अर्जन में सहायता करता है तो उसे हम कहते हैं सकारात्मक स्थानांतरण। जो टेनिस का, जैसे टेनिस सीखने का बैडमिंटन में प्रयोग। ऋणात्मक क्या होता है, जब पूर्व का ज्ञान नवीन ज्ञान के अर्जन में बाधा उत्पन्न करता है तो उसे हम ऋणात्मक स्थानांतरण कहते हैं। जैसे साइकिल चलाने का नाव में कोई कारण नहीं है। तीसरा होता है शून्यात्मक स्थानांतरण, जब पूर्व का ज्ञान अनुभव नवीन प्रकार के ज्ञान अर्जन में न सहायता हो करे न तो बाधा उत्पन्न करे, जैसे शून्य स्थानांतरण कहते हैं।
लेकिन दोस्तों डायमेंशन के आधार पर, आयाम के आधार पर, दिशा के आधार पर तीन भागों में सीखने के स्थानांतरण को बांटा गया है। जैसे कि हॉरिजॉन्टल यानी कि क्षैतिज स्थानांतरण, और दूसरा वर्टिकल स्थानांतरण और तीसरा बाईलेट बाइलेटरल यानी कि द्विपार्श्विक अंतरण। जो हॉरिजॉन्टल यानी क्षैतिज अंतरण होता है कि जब एक प्रकार की परिस्थिति में प्राप्त अनुभव या ज्ञान उससे मिलती जुलती दूसरे प्रकार की परिस्थिति में होने लगता है तो प्रयोग होने लगता है, उसे हम क्षैतिज अंतरण कहते हैं। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, सीखी गई क्रिया का अन्य समान परिस्थितियों में उपयोग किया जाना अधिगम स्थानांतरण कौन सा है, तो हॉरिजॉन्टल क्षैतिज अंतरण है। जैसे एक प्रकार की स्कूटर का दूसरे प्रकार की स्कूटर चलाने में तो सेम सेम हुआ, ठीक है। दूसरा वर्टिकल होता है, जो एक प्रकार की परिस्थिति में प्राप्त अनुभव का प्रयोग हम उससे भिन्न या उच्च कोटि के करते हैं, जैसे साइकिल का कार चलाने में। द्विपार्श्विक क्या होता है, द्विपार्श्विक अंतरण में जैसे जो कार्य हम दाएं हाथ से कर लेते हैं उसी काम को हम बाएं हाथ से या बाएं हाथ से जो कर लेते हैं उसी को दाएं हाथ से करते हैं, तो उसे हम द्विपार्श्विक अंतरण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में से कौन सा रोग बैक्टीरिया द्वारा उत्पन्न होता है? Which of the following disease is causes by bacteria. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मीजल्स जो खसरा होता है यह फैलता है, मीजल्स यानी खसरा विषाणु से फैलता है, ठीक है। रुबेला जिसे मीजल्स कहते हैं टोंगा वायरस से फैलता है। और जो चेचक छोटी माता होता है, जिसे हम छोटी माता को हम चिकन पॉक्स बोलते हैं, जो वेरिसेला वायरस से फैलता है। पीलिया जो जॉन्डिस होता है ये भी वायरस से फैलता है। तो यहाँ पे बैक्टीरिया से उत्पन्न होने वाला रोग पूछा है तो निमोनिया हो जाएगा, ठीक है। निमोनिया जो है बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग होता है, जो डिप्लोकोकस निमोनी नामक बैक्टीरिया से फैलता है, डिप्लोकोकस निमोनी, ठीक है। इस रोग में फेफड़े प्रभावित होते हैं, रोगी को तेज बुखार तथा सांस लेने में कठिनाई होती है, फेफड़े में सूजन आ जाती है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से किस खेल के मैदान का आकार सबसे बड़ा होता है? Which of the following sports has the largest field size. तो दोस्तों इसमें पोलो का जो ग्राउंड का मैदान होता है सबसे बड़ा होता है। पोलो के ग्राउंड का आकार 270 गुणे 180 मीटर का होता है। प्रत्येक टीम में चार घुड़सवार खिलाड़ी होते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, नवजात शिशु को बीसीजी का टीका लगाया जाता है। तो दोस्तों BCG vaccine is given to newborn babies when. तो दोस्तों नवजात शिशु को बीसीजी का टीका जन्म के सात दिन के भीतर लगाना होता है। यह टीका बच्चों की क्षय या तपेदिक जैसे टीबी ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं उसकी रक्षा के लिए लगाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, फुटबॉल मैच में खिलाड़ी को चेतावनी हेतु दिखाए जाने वाला कार्ड होता है। तो लाल और पीला कार्ड इसमें दिखाया जाता है, तो जिसमें चेतावनी के लिए इसमें फुटबॉल मैच में जो है चेतावनी के लिए पीला कार्ड दिखाया जाता है, ठीक है। और दो पीला कार्ड दिखाया जाता है तो वो लाल में कन्वर्ट हो जाता है और गेम से बाहर कर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, आदर्शवाद आधारित है, आइडियलिज्म इज बेस्ड ऑन। तो दोस्तों आइडियलिज्म आइडिया यानी कि विचारों पर आधारित है, ठीक है, आइडियाज पर आधारित है। आदर्शवाद यानी आइडियलिज्म के जन्मदाता है प्लेटो एंड व्यक्तिवाद या यथार्थवाद के जन्मदाता है अरस्तु, और प्रयोगवाद यानी कि प्राग्मेटिज्म या व्यवहारवाद के जन्मदाता है आपके जॉन डीवी, और प्रकृतिवाद के रूसो। क्वेश्चन नंबर अठारह है, सामान्य स्वास्थ्य के लिए कुल कितनी संख्या में खनिज की आवश्यक माना गया है? What are the total number of minerals considered essential for normal health? तो दोस्तों कुल इक्कीस मिनरल्स यानी खनिज लवण की आवश्यकता होती है। कुल इक्कीस मिनरल्स यानी कि खनिज लवण की आवश्यकता होती है, जिसमें खनिज लवणों को जैसे कि हमारी जो बॉडी है जो वो छियानवे दशमलव दो परसेंट जैविक अणु यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड कार्बनिक तत्वों से बना होता है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा एंड विटामिन आता है, जिसमें हम कह सकते हैं कि कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन आता है। और जो थ्री पॉइंट एट परसेंट या हम चार परसेंट कह सकते हैं, ये हमारा बना होता है जो खनिज लवण होते हैं, मिनरल्स होते हैं, अजैविक यानी अकार्बनिक पदार्थ होते हैं। ये जो खनिज लवण होते हैं कुल इक्कीस होते हैं, ठीक है। तो इसको जो है दो भागों में बांटा गया है, एक मुख्य खनिज लवण जिसे हम माइक्रो मिनरल्स बोलते हैं और दूसरा लघु खनिज लवण जिसे हम माइक्रो मिनरल्स कहते हैं। जो माइक्रो मिनरल्स होता है मुख्य खनिज लवण, वो शरीर को ज़्यादा जरूरत होता है, जैसे calcium, phosphorus, potassium, sulphur, sodium, chlorine, magnesium. Calcium हमारे शरीर को डेढ़ परसेंट, फास्फोरस एक percent, potassium zero point four percent, sulphur zero point three percent, sodium zero point two percent, chlorine भी zero point two percent and magnesium zero point one percent की आवश्यकता होती है। उसके अलावा जो हमारा माइक्रो मिनरल्स होता है जिसे ट्रॉस मिनरल्स भी कहते हैं, जिसको बॉडी को कम आवश्यकता होती है, जैसे कि iron, cobalt, copper, zinc, iodine, chromium, molybdenum, manganese, selenium and fluorine. इन सब के बारे में जानना चाहते हैं डिटेल में तो हेल्थ एजुकेशन वाले Playlist में जाइए, सभी चीज़ें वहाँ पे बताया गया है।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मांसपेशीय कार्य में ऊर्जा प्रदान करने वाले तीन मूल खाद्य पदार्थ कौन है? तो यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, प्रोटीन, मिनरल्स, वसा दिया हुआ है। तो दोस्तों जैसे कि कार्य के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है, ऊर्जा प्रदान करने वाले में कार्बोहाइड्रेट और वसा है, और शरीर का निर्माण और टूट फूट की मरम्मत करने वाले में प्रोटीन है, और शरीर की रक्षा करने वाले और मेटाबॉलिज्म को अच्छा करने वाले हैं विटामिन एंड खनिज लवण। तो यहाँ पे ऊर्जा का, शरीर की मांसपेशियों में ऊर्जा प्रदान करने वाले तीन मुख्य खाद्य पदार्थ पूछा है। यहाँ पे हो जाएगा आपका कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा। One three five, one three five, option number A यहाँ पे राइट आंसर होगा, वन थ्री फाइव। जैसा कि आप जानते हैं, जो शरीर में ऊर्जा देने के लिए, शरीर में ऊर्जा की कमी होने पर सर्वप्रथम कार्बोहाइड्रेट का उपयोग होता है शरीर में। अगर कार्बोहाइड्रेट की कमी हो जाती है तो उसके बाद वसा के ऑक्सीकरण द्वारा ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। अगर वसा भी नहीं होता है तो सबसे अंतिम चरण में प्रोटीन का उपयोग ऊर्जा के लिए होता है। तो याद रखिएगा, प्रथम चरण में सर्वप्रथम ऊर्जा का कार्बोहाइड्रेट का उपयोग करके ऊर्जा लेता है, उसके बाद वसा के ऑक्सीकरण द्वारा, फिर अंतिम चरण में प्रोटीन का उपयोग करके ऊर्जा प्राप्त करता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, शरीर के किस भाग में बृहद और मजबूत मांसपेशियां पाई जाती हैं? In which part of the body are the big and strong muscles found. तो दोस्तों बृहद की बात कर रहा है, ठीक है, तो बड़ी मसल्स की बात कर रहा है। तो यहाँ पे आपके जो निम्न भाग होता है उसमें बड़ी मसल्स और मजबूत मांसपेशियां पाई जाती हैं, ठीक है। शरीर के निम्न भाग अर्थात जांघों तथा घुटनों और नीचे की टांगों में सबसे लंबी मजबूत मांसपेशियां पाई जाती हैं। निम्न भाग में पाई जाने वाली मजबूत और लंबी मांसपेशियों के बल से ही भारी भरकम शरीर वाले व्यक्ति भी अपने शरीर को सीधे खड़ा रख पाते हैं और चलने फिरने की क्रिया सुगमता से कर लेते हैं। जैसे कि हमारा लार्जेस्ट मसल, सबसे बड़ा मसल्स होता है हमारे कूल्हे की ग्लूटस मैक्सिमस एंड सबसे लंबी सार्टोरियस जांघ की और सबसे मजबूत मसेटर निचले जबड़े की, सबसे छोटी कान की स्टेपीडियस। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन कहलाता है। Behaviour change through exercise experience and training is called. तो दोस्तों इसे हम सीखना कहते हैं। सीखना में व्यवहार परिवर्तन होता है, ठीक है, इसलिए कहा जाता है कि सीखना एक व्यवहारिक प्रक्रिया है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, किस ओलंपिक में प्रथम बार विजेताओं को गोल्ड मेडल दिए गए? In which Olympics were gold medal given to the winners. तो दोस्तों सबसे पहले गोल्ड मेडल दिया गया उन्नीस सौ चार सेंट लुइस ओलंपिक में, ठीक है। लेकिन सबसे पहले ठोस स्वर्ण पदक आखिरी बार दिया गया उन्नीस सौ बारह स्टॉकहोम स्वीडन में, इसे भी याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, गोइटर नामक रोग किसकी कमी से होता है? Goitre disease is caused by the deficiency of which the following. तो दोस्तों गोइटर यानी घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है। किसकी कमी से होता है? आयोडीन की कमी से होता है। आयोडीन की कमी से थायराइड ग्रंथि बड़ी हो जाती है, जिससे प्रभावित व्यक्ति के गर्दन के बीच सूजन आ जाती है। इसी बीमारी को गोइटर कहते हैं। गोइटर के बाद क्रेटिनिज्म की अवस्था आती है, जिससे प्रभावित व्यक्ति को शारीरिक तथा मानसिक परिवर्तन होने लगता है, जिससे उसका तंत्रिका तंत्र भी प्रभावित होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, मानव शरीर में लाल रक्त कण की मात्रा शरीर के रुधिराणु का कितना परसेंट होता है? The amount of red blood cells in the human body is what percent of the body blood. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, जो हमारे रक्त होता है वो दो भागों में बटा गया है, रक्त प्लाज्मा और ब्लड सेल्स। जो प्लाज्मा होता है हमारे शरीर का पचपन परसेंट भाग बनाता है, एंड जो ब्लड सेल्स होता है जिसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स होते हैं, वो शरीर का पैंतालीस परसेंट भाग बनाता है। उस पैंतालीस परसेंट में से केवल चालीस परसेंट आपका रेड ब्लड सेल्स होता है। ठीक है, पूरे रक्त का रेड ब्लड सेल्स चालीस परसेंट होता है और रुधिराणु का, पूरे रक्त कणों का ये निन्यानवे परसेंट भाग होता है। दोस्तों कहीं अट्ठासी परसेंट कहीं निन्यानवे परसेंट दिया है, तो इस बुक में निन्यानवे परसेंट भाग दिया हुआ है आरबीसी का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, स्टेपीज अस्थि शरीर के किस भाग में होती है? आपको पता है M I S, miss, malleus, incus, stapes, ये तीनों होती है हमारे कान में। स्टेपस जो है हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है और सबसे लंबी और भारी हड्डी हमारे जांघ की फीमर होती है। सबसे मजबूत हड्डी होती है हमारे निचले जबड़े की मैंडिबल हड्डी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, क्रिकेट का प्रथम टेस्ट मैच कब खेला गया? तो दोस्तों क्रिकेट का प्रथम टेस्ट मैच जो है वह अठारह सौ सतहत्तर में ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड के बीच मेलबोर्न में आयोजित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, सामान्य स्थिति में हृदय से आने वाले रक्त का कितना परसेंटेज यकृत को प्राप्त होता है? तो दोस्तों under normal circumstances was what percentage of blood coming from the heart reaches the liver. दोस्तों जो हृदय से पंप होता है तो उससे रक्त कितना परसेंट यकृत को यानी लीवर को प्राप्त होता है? तो यहाँ पे आपको बताने योग्य बात है कि जो हमारे हृदय से आने वाले रक्त का पच्चीस परसेंट लीवर यानी कि यकृत को प्राप्त होता है। ठीक है, तो यहाँ पे चौबीस दिया है तो चौबीस राइट होगा। तो पच्चीस परसेंट आपको यकृत को प्राप्त होता है और दस परसेंट आपका हृदय पेशियों को जाता है, पंद्रह परसेंट हमारे ब्रेन को जाता है और बीस परसेंट किडनी को जाता है और तीस परसेंट में अन्य सभी अंगों को जाता है।
यानी सबसे ज़्यादा हमारी बॉडी में काम की यकृत यानी लीवर करता है, इसलिए लीवर को पच्चीस परसेंट जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, मानव शरीर की बनावट में प्रोटीन का अनुपात कितना होता है? तो दोस्तों मानव शरीर की बनावट में प्रोटीन का जो अनुपात होता है वो सत्रह परसेंट होता है। ठीक है, कितना परसेंट होता है? सत्रह परसेंट। एंड क्वेश्चन नंबर उनतीस है, एनसीसी की स्थापना कब हुई? नेशनल कैडेट कॉर्प्स एनसीसी की स्थापना 1948 में किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य था भारत की रक्षा के प्रति युवकों तथा युवतियों को जागरूक करना तथा उन्हें अंतिम रक्षा पंक्ति के लिए तैयार करना। क्वेश्चन नंबर तीस है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? दोस्तों डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना सात अप्रैल 1948 को जेनेवा में की गई थी। तो सात अप्रैल 1948। इस संगठन का मुख्य उद्देश्य विश्व के समस्त लोगों के स्वास्थ्य की उच्चतम संभव दशा को प्राप्त करना है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, प्रकृति में नाइट्रोजन गैस की कितनी प्रतिशत होती है? तो आप सबको पता है अठहत्तर परसेंट होती है नाइट्रोजन, इक्कीस percent oxygen, zero point zero three percent आपका कार्बन डाइऑक्साइड और जीरो पॉइंट वन परसेंट में अन्य गैसें होती हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, डीपीटी का टीका बच्चों को किन किन बीमारियों के लिए बचाने के लिए लगता है? तो डी से डिप्थीरिया और फिर दूसरा डी से पर्टुस, डी से डिप्थीरिया, पी से पर्टुसिस यानी काली खांसी, टी से टिटनेस, याद रखिएगा DPT diphtheria pertussis tetanus, pertussis मतलब काली खांसी की बीमारियों से बचाने के लिए लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्न में से किसका संदर्भ एस्थेनिक बॉडी टाइप से है? तो दोस्तों जो है बॉडी टाइप जो है एथलेटिक, सॉरी दोस्तों बॉडी टाइप जो है पिकनिक, एथलेटिक, एस्थेनिक और डायस्प्लास्टिक, इस चार भागों में बांटा है क्रेसमैन ने, जिसमें पिकनिक का मतलब होता है कद छोटा, गोलकाय बॉडी, चेहरा गोल, शरीर मोटा, मिलनसार, बहिर्मुखी, विनोदप्रिय, आराम तलब। और एथलेटिक दूसरा बांटा है इन्होंने एथलेटिक सुडौल का है, जो शरीर बलवान, पेशी मजबूत, अस्थि पंजर सशक्त, सीना चौड़ा, मतलब मजबूत बॉडी होता है। और तीसरा इन्होंने बांटा है अस्थेनिक, जो लंबकाय बॉडी होता है, दुबला पतला शरीर, आत्मकेंद्रित होता है। ठीक है, चौथा इन्होंने बांटा है डायस्प्लास्टिक, जो ऊपर तीनों का मिश्रण होता है, बेलोचदार होता है। तो यहाँ पे एस्थेनिक बात कहा है, दुबला पतला शरीर यानी कि पतला छिछला छाती वाला, थीन सेलो चेस्ट, यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, कैंपिंग के क्या उद्देश्य हैं? तो दोस्तों कैंपिंग से हम व्यवहारिक कौशल सीखते हैं, लर्निंग प्रैक्टिकल स्किल, सकारात्मक सोच विकसित करना, डेवलपिंग पॉजिटिव थिंकिंग, व्यक्तिगत संबंध स्थापित करना, स्टेबलाइजिंग पर्सनल रिलेशनशिप्स, ये सभी चीज़ें उद्देश्य होता है। उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कैंपिंग का। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कार्डियोवैस्कुलर बीमारी किससे संबंधित है? Cardiovascular disease is related to, तो दोस्तों कार्डियो मतलब हृदय, वैस्कुलर मतलब रक्त, या हृदय और रक्त धमनियों से यानी हार्ट एंड ब्लड साउंड से संबंधित है। ठीक है, कार्डियोवैस्कुलर बीमारी हृदय और रक्त वाहिनियों से या रक्त धमनियों से संबंधित होती है। एथेरो एथेरोस्क्लेरोसिस और अंतर हृदय शोथ, हृदयावरण शोथ, हृदयाशूल आदि इनसे संबंधित रोग हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, शिविर की अवधि होती है, ड्यूरेशन ऑफ द कैंप. तो कैंप यानी शिविर की अवधि कितनी होती है? तो कैंप जो है एक दिवसीय, साप्ताहिक, मासिक, ठीक है, तीनों प्रकार का हो सकता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है कि युगल स्पर्धा के लिए किसी बैडमिंटन कोर्ट का आकार क्या होता है? What is the size of badminton court of doubles events? तो डबल्स के लिए चौवालीस गुणे सत्रह फीट होता है, सॉरी दोस्तों चौवालीस गुणे बीस फीट होता है डबल्स के लिए, और सिंगल्स के लिए चौवालीस गुणे सत्रह फीट होता है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, बास्केटबॉल के खेल में तीन अंक की रेखा चाप जो कि सीधी रेखाओं को काटती है की दूरी बास्केट से कितनी होती है? दोस्तों इसकी दूरी बास्केट से होती है आपकी कम से कम, यहाँ पे इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, यहाँ पे छः दशमलव सात पाँच मीटर होता है दूरी, कितना होता है? छः दशमलव सात पाँच मीटर यानी बाईस फीट के लगभग होता है, बाईस फीट पाँच इंच। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट होना चाहिए अड़तीस नंबर क्वेश्चंस का। तो बास्केटबॉल जो है ये जो थ्री पॉइंट एरिया होती है, तीन अंक की रेखा, इसके अंदर से बास्केट करने पर खिलाड़ी को फ्री थ्रो से बास्केट करने पर एक अंक प्राप्त होता है। थ्री पॉइंट क्षेत्र के अंदर से बास्केट करने पर दो अंक और थ्री पॉइंट क्षेत्र के बाहर से बास्केट करने पर थ्री अंक प्राप्त होते हैं। यहाँ पे थ्री पॉइंट क्षेत्र की एरिया पूछा है, तो इसी six point seven five metre यानी बाईस फीट लंबा, बाईस feet one point seven five inch. तो यहाँ पे बाईस फीट पाँच इंच आपका राइट आंसर हो सकता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट होगा। इसका करेक्ट आंसर आप कमेंट में बताइएगा अगर कोई गलती होगा तो। दोस्तों ये था आज के सेशन में अड़तीस क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे अन्य लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।